नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप में से कई सारे लोगों ने ये मेल मेरे मुझे बार बार किए हैं कि सर कोई सारी न्यूज़ होती हैं जो हमसे स्किप हो जाती हैं, जो नहीं छूट जाती हैं, हम नहीं देख पाते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं या कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप लोगों को मेरे थ्रू जाननी होती हैं। तो आप में से कई सारे लोगों ने मुझे कई बार मेल किया है, मैसेज किया है। तो आप लोगों से पूछ के ही मैंने ये पूछा था कि आप लोग जैसा बताएंगे वैसा किया जाएगा। तो आप में से कुछ लोगों ने कहा कि एक वीडियो के थ्रू अगर हम न्यूज़ डाल दें या वीडियो डाल दें सारी न्यूज़ को कंपाइल करके कि ऐसी ऐसी आज की ये अपडेट्स हैं, तो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। आप लोगों के कहने, वैसे तो आप लोग Govt Jobs UP के ऑफिशियल जो एंड्रॉयड ऐप है या ब्लॉग है वहाँ से सारी चीज़ें देख सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है, टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे सारी न्यूज़ पड़ी होती है, सुबह ही सुबह पोस्ट हो जाती है, वहाँ से देख सकते हैं। किसी कारणवश कोई नहीं देख पाते या किसी की कुछ चीज़ स्किप हो जाती है या मेरे थ्रू आपको कोई जानकारी चाहिए होती तो आप आप लोग मुझे दिन भर मेल और मैसेज करते ही रहते हैं। तो आप लोगों ने कहा है कि शाम को एक वीडियो के थ्रू अगर मैं ये सब कंपाइल करके न्यूज़ आपको दे सकूं तो आप लोगों के लिए बेटर रहेगा। आप लोगों के कहने पे ही आज पहली बार ऐसा वीडियो जो है एक माध्यम से आपको न्यूज़ देने का कोशिश करते हैं। अगर आप लोगों को अच्छा लगेगा, क्योंकि आप लोगों के कहने पे ही ये शुरू किया जा रहा है, अगर आप लोगों को अच्छा लगेगा, पसंद आएगा तो इसे आगे भी कंटिन्यू करेंगे। तो आज पहली बार ये है, होप सो आप सभी को पसंद आएगा, ठीक लगेगा। नहीं भी अच्छा लगेगा तो भी कमेंट कीजिएगा, अच्छा लगेगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं 28 दिसंबर 2019 से। आइए देख लेते हैं आज की कौन कौन सी मेन न्यूज़ है। सबसे टॉप हेडलाइंस तो आज के यही है कि कनिष्ठ सहायक जो JUNIOR ASSISTANT पेपर होना 4 जनवरी को, UPTET जो 2019 की होनी है उसकी एक संभावित तिथि कोई आई है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में भर्तियों की जांच के लिए कई सारे जो है प्रकरण ऐसे आते थे कि भर्तियों के पेपर लीक और कई सारी चीज़ों के, तो उसके लिए एक सतर्कता आयोग, सतर्कता सेक्शन का, जिसे विजिलेंस सेक्शन कहते हैं, उसका गठन कर दिया गया है। सतर्कता अधिकारी भी नियुक्त कर दिया गया है कल अध्यक्ष जी द्वारा, तो उसके बारे में बात करेंगे। PCS 2019 में आपके पदों की संख्या जो है वो बढ़ सकती है। एलटी ग्रेड जो चयनित हैं UPPSC के, उनको जो है नए जनवरी से, मतलब जनवरी या फरवरी 2020 से आपके नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ होने की सूचना है। चलिए आइए न्यूज़ को देख लेते हैं दोस्तों। तो पहला न्यूज़ ये है, I R C I I R C T C की फर्जी वेबसाइट बनाकर कर रहे हैं भर्ती। जालसाजों ने रेलवे के बाद अब इंडियन रेलवे कैटरिंग टूरिज्म की फर्जी भर्ती शुरू कर दी है। ज्वाइनिंग लेटर भी लोगों ने जारी किए हैं दोस्तों। देखिए, सबसे पहली बात, बेरोज़गारों को ठगने के लिए बहुत फौज है जो बेरोज़गारों को ठगने के लिए तैयार रहती है। आप लोग कोई भी कोई भी फॉर्म भरें, अगर आपको लग रहा है कि वो ऑफिशियल नहीं है तो एक बार आप हमको मेल ज़रूर कर दीजिएगा, government job my government jobs U P at the rate Gmail dot com या हमारी मेल आईडी। आप एक मेल कर दीजिए कि आपको ये सस्पेक्टेड लग रहा है या ये सस्पिशियस जो है या ये फ़र्ज़ी लग रही है, फेक लग रही है, तो आपको तुरंत बता दिया जाएगा उस मेल का रिप्लाई करके कि ये फ़र्ज़ी है या ओरिजिनल है, जो है सही है। तो अगर आपको कोई भी ऐसी चीज़ लगती है जहाँ पे वो फ़र्ज़ी वेबसाइट है तो बिल्कुल कोशिश कीजिए कि आप उस पर कुछ भी ना करें, ना फॉर्म भरें, ना पेमेंट करें, कुछ भी मत करिए, क्योंकि ये आपको बेरोज़गारों को ठगने के लिए पूरी बहुत बड़ी फ़ौज तैयार है जो सिर्फ इसी काम में दिन रात लगी रहती है कि कोई फ़र्ज़ी वेबसाइट बना लें, कुछ ये करा लें, फॉर्म भरा लें, पेमेंट करा लें। तो बिल्कुल अगर आपको बिल्कुल ऐसा कभी लगे कि कोई फेक वेबसाइट हो तो उस पर बिल्कुल भी फॉर्म मत भरिए। और आप हमारे my government jobs U P at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हैं, आपको तुरंत उसका रिप्लाई आ जाएगा मेल का कि ये फ़र्ज़ी वेबसाइट है या फेक वेबसाइट है, इस पर फॉर्म मत भरिए। फॉर्म भरती भी अगर आप हैं तो भी उनको फ़ायदा होता है, क्योंकि आपकी पर्सनल जानकारी उन तक पहुंच जाती है। जो वो फॉर्म बनाते हैं, नाम, फादर नेम, मदर नेम, फलाना ढिमकाना, ईमेल, मोबाइल नंबर, ये वो एड्रेस, सब कुछ उनके पास पहुंच जाता है। और ये सब आज की तारीख में, जब डिजिटल मीडिया की तारीख में आपकी पर्सनल जानकारी, आपका मेल, आपका मोबाइल नंबर, आपका पता, आपका नाम, आपके फादर का नाम, ये लाखों रुपए की जानकारी होती है, करोड़ों रुपए की जानकारियाँ होती हैं ये। तो इसलिए कहीं भी अपनी जानकारी मत दीजिए कोई अगर आपको फेक वेबसाइट लग रही है तो। दूसरी न्यूज़ देख लेते हैं, केंद्र सरकार की देखरेख में होगी इलाहाबाद विश्वविद्यालय की भर्ती। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की भर्ती ना हो गई, कोई पता नहीं कैसा चीज़ हो गया कि ये बार बार फॉर्म निकलता है फिर कैंसिल होता है, फॉर्म निकलता है फिर कैंसिल होता है। अब जो है मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने जो है इसको अपने अंडर कराने के लिए फैसला ले लिया है कि जो जिसमें ज़्यादातर केंद्रीय विश्वविद्यालय में भर्ती हैं वो अब जो है केंद्र सरकार की देखरेख में होंगे। और चूँकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय केंद्रीय विश्वविद्यालय, इसके लिए इसमें भी जो भर्ती होंगी, जो शिक्ष-, जो शिक्षक और गैर शिक्षक पदों पर भर्ती होती हैं, तो वो केंद्र सरकार की देखरेख में होगी। छः महीने में यह भर्ती प्रक्रिया को पूरी करना होगा। पॉलिटेक्निक के लिए एक से आवेदन होंगे, छब्बीस सौ संयुक्त पर प्रवेश परीक्षा होगी। ये कोई जान जिसको भी अगर फॉर्म भरना हो तो अपना फॉर्म जो है वो आप लोग भर सकते हैं। तीन सौ रुपये इसका आवेदन शुल्क है। अधीनस्थ सेवा चयन में सतर्कता अधिकारी की नियुक्ति हुई है, ये कि ये इंपॉर्टेंट खबर है। यूपी ट्रिपल एस सी की आंतरिक व्यवस्था पर निगरानी और सतर्कता से जुड़े मामलों में तेज निस्तारण के लिए सतर्कता अनुभाग का गठन का फैसला किया गया है। ये आयोग की आंतरिक व्यवस्था पर नज़र रखेंगे विजिलेंस मामले। ये स्वतंत्र अधिकारी हैं जो असतर्कता अधिकारी नियुक्त होंगे। इनको जो है कल जो है मीटिंग हुई है जिसमें जो है आयोग के अध्यक्ष जी ने इनको जो है नियुक्त किया है जो है। और <clears throat> ये आयोग की जो इंटरनल चीज़ें होती हैं कि क्या सेंटर बनेगा, कैसे उसका कार्रवाई होगी, कहाँ पेपर छपेगा, कैसे कैसे सेंटर की सेटिंग होगी, कैसे क्या चीज़ें होंगी, उसकी नज़र रखेंगे। ये स्वतंत्र अधिकारी होंगे जो है और विजिलेंस का एक तरह से विजिलेंस की तरह उसका काम करेंगे यूपी ट्रिपल एस में। तो ये कि एक अच्छा कदम है नए अध्यक्ष जी जो जो उठाया गया है। अब संविदा भर्ती भी सेवायोजन भर्ती पर भी सेवायोजन सेवायोजन विभाग को देनी होगी सूचना। संविदा भर्ती चूँकि जेम पोर्टल से करने का आदेश उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है, इसलिए ये जो है सेवायोजन विभाग में देने का फैसला किया है। ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट खबर है, पीसीएस में पद बढ़ाने के लिए सीएम को पत्र भेजा गया है। ये इसलिए भेजा गया है क्योंकि जो PCS 2019 का विज्ञापन जारी हुआ है उसमें जो है आ, क्या कहते हैं, बीडीओ के ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के पद होते हैं वो नहीं शामिल हैं। और वो चूँकि ये बीडीओ के पद जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के पद हैं वो बहुत संख्या में खाली, इसलिए योगी जी को, माननीय सीएम जी को ये पत्र भेजा गया है जो है कि उसमें जो पीसेस का 2019 का विज्ञापन निकला है उसमें जो है बीडीओ के पदों को भी सम्मिलित किया जाए। एलटी ग्रेड चयनितों को जो है नए साल में नियुक्ति पत्र मिलेंगे जो है। तो जो लोग भी एलटी ग्रेड में सिलेक्ट हुए हैं दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर ये भर्ती हुई थी पंद्रह विषयों की। खैर कई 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 सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें जो योग्य अभ्यर्थी हैं वो नहीं मिल पाए हैं, तो उनको जो है नए साल में जो है नियुक्ति मिलने के पूरा पूरा चांसेस, क्योंकि अब, अब अभिलेख जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन काम है वो अभी दिसंबर में ही आपका चल रहा था, वो अब ख़त्म हो गया है, तो इसलिए माना यह जा रहा है कि नए साल में उनको नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे। ये भी एक खबर दोस्तों इंपॉर्टेंट है, जो लोग एसएससी की तैयारी करते हैं, सीजीएल की ग्यारह हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती होगी। कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन दो हज़ार अठारह के तहत ग्यारह हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती की जाएगी। कर्मचारी चयन आयोग ने एसएससी ने शुक्रवार को पदों की संख्या घोषित कर दी है। इसकी जो लिखित परीक्षा है वो उनतीस दिसंबर को सीजीएल दो हज़ार अट्ठारह के तहत तीसरे चरण की लिखित परीक्षा उनतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को प्रस्तावित है। मतलब कल ये परीक्षा होनी है तीसरे चरण की, थर्ड टायर, ये पहले ही इसकी हो चुकी है फर्स्ट टायर। तो उसमें जो है लगभग आपके ग्यारह हज़ार पदों की जो है वो परीक्षा होनी है। ग्यारह हज़ार दो सौ इकहत्तर पद घोषित किए हैं, इनमें पाँच हज़ार सात सौ सत्तर पद अनरिजर्व्ड हैं, वहीं दो हज़ार नौ सौ तैंतीस पद ओबीसी, सत्रह सौ तेईस पद एससी और आठ सौ पैंतालीस पद एसटी के लिए हैं। इनमें सबसे अधिक तीन हज़ार बयासी पद controller general of defence accounts में ऑडिटर के हैं। तो जिनको भी ये परीक्षा देनी है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। कल CTET का रिजल्ट घोषित हुआ था दोस्तों, उसमें पाँच लाख बयालीस हज़ार लोगों को जो है वो उत्तीर्ण किया गया। एक सौ दस शहरों में आठ दिसंबर को CTET का आयोजन किया गया था। CTET का CTET आपका आयोजन किया जाता है, सेंट्रल TEACHER ELIGIBILITY TEST होता है ये। इसमें आपको क्लास एक से फाइव तक पढ़ाने के लिए और क्लास सिक्स से एट तक पढ़ाने के लिए आपको टेस्ट देना होता है। पेपर वन होता है जिसमें क्लास एक से पाँच तक पढ़ाने के लिए आप क्वालिफाई माने जाते हैं। पेपर टू यदि आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप क्लास सिक्स से क्लास एट तक पढ़ाने के लिए योग्य माने जाते हैं। तो आठ दिसंबर को इसका आयोजन किया था और उन्नीसवें दिन में ही इसका जो है रिजल्ट घोषित कर दिया गया, जिसमें जो है अट्ठाईस लाख छात्रों में से कुल चौबीस लाख से अधिक परीक्षार्थी शामिल हुए थे। जो है लास्ट दोस्तों JUNIOR ASSISTANT की जो परीक्षा होनी है चार जनवरी को, उसके एडमिट कार्ड्स आपके जारी कर दिए। जैसा कि आप लोगों को पहले भी बताया गया था कि एडमिट कार्ड्स दोबारा से जारी होंगे, आपकी एग्जाम सिटी वही रहेगी, एग्जाम सेंटर्स चेंज होंगे, जो कि ज़रूरी होता है एग्जाम सेंटर चेंज करना अगर पेपर लीक होने से बचाना है तो। तो इसलिए एग्जाम सेंटर सबके चेंज कर दिए गए हैं, एग्जाम सिटी वही रखी गई है। चार जनवरी को पेपर होना है, इंपॉर्टेंट पेपर है, कई सारे लोगों के इस पर उम्मीदें टिकी हुई हैं। अच्छे से तैयारी कर लीजिए, अभी भी समय है। अगर आपने जो भी पढ़ा है, अगर आपका मेन फोकस आपका हिंदी पे है तो आप ये मान के चलिएगा कि JUNIOR ASSISTANT की लिखित जो रिटन एग्जाम है उसमें आप क्वालिफाई कर जाएंगे। एक पोस्ट पे लगभग ग्यारह आठ आठ ग्यारह लोगों को बुलाया जाता है टाइपिंग के लिए, ग्यारह बारह लोगों को, तो चौदह सौ लगभग पद हैं, चौदह सौ तीन पद हैं, तो ग्यारह हज़ार बारह हज़ार लोगों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो इसलिए आप हिंदी पे ज़्यादा फोकस करिए, आपका जो है वो रिटन एग्ज़ाम निकल जाएगा। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए ये आज इतना ही रहा। एक न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो छूट गई थी, आठ जनवरी को आपका टीईटी 2019 का आयोजन हो सकता है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 नए वर्ष में आठ जनवरी को हो सकती है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने शासन को आठ, ग्यारह या उन्नीस जनवरी को परीक्षा कराने के लिए प्रस्ताव भेजा है। अब आठ, ग्यारह, उन्नीस में जिस पर भी शासन अपनी सहमति देता है उस दिन आपको टीईटी की परीक्षा करा ली जाएगी, जब भी शासन अनुमति देता है तो। तो दोस्तों ये थी आज की अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जो आप लोगों को जाना ज़रूरी था, जिनकी छूट गई थी। तो दोस्तों देख लीजिएगा वीडियो, अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो बताइएगा। इसमें कुछ मॉडिफिकेशन भी मैं करूँगा, क्योंकि आज ये पहला आ, पहली बार ऐसा इस तरह का वीडियो बनाया है, तो इसलिए बहुत अच्छा नहीं बन पाया होगा, होप सो ठीक ठाक बना होगा। तो कुछ मॉडिफिकेशन किए जाएंगे, कुछ मैं अपनी तरफ से ऐड करूँगा, कुछ क्योंकि टाइम की शॉर्टेज रहती है और कुछ और भी काम रहते हैं, तो इसलिए ऑफिस के साथ साथ ये करना, तो कुछ और मॉडिफिकेशन की जाएंगे, उससे वीडियो अच्छा बनाने की कोशिश की जाएगी। आपके कुछ सुझाव सजेशन हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अच्छा लगा हो नहीं अच्छा लगा हो तो भी ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।